हेलो दोस्तों, आ, उन सभी बच्चों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जिन बच्चों ने DRDO Scientist भी का फॉर्म फिल किया हुआ था और स्पेशली जिनका डायरेक्टली इंटरव्यू था, ठीक है, तो जिसे पार्ट टू कहा गया था एडवर्टाइजमेंट नंबर 140 पे, ठीक है। तो देखिए ये हमारा एडवर्टाइजमेंट नंबर 140 है जिसमें पार्ट टू डिसिप्लिन के शॉर्ट लिस्टिंग स्टेटस अपडेट हो चुके हैं। आप चेक कर सकते हैं कि आप शॉर्ट लिस्ट हुए या नहीं हुए। अगर हम बात करें कि पार्ट टू पे कौन-कौन सी ब्रांचेस थी, तो जस्ट मैं आप एक आप सभी को एक बार बता देता हूँ। पार्ट टू पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग थी, material science and metallurgical engineering थी, फिजिक्स था, केमिस्ट्री था, chemical engineering, aeronautical engineering, mathematics, civil engineering, instrumentation engineering, material science, naval architecture, environmental science and engineering, atmospheric science, microbiology और बायोकेमिस्ट्री। सो इन जनरली अगर हम आपकी इंजीनियरिंग के ब्रांच से बात करें, सो इलेक्ट्रिकल वाले जो बच्चे हैं, केमिकल वाले जो बच्चे हैं, CIVIL वाले जो बच्चे हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन वाले जो बच्चे हैं, जिन लोगों ने फॉर्म फिल किया था, वो सभी बच्चे यहाँ चेक शॉर्ट लिस्टिंग स्टेटस में जाके अपना डिटेल फिल करके यहाँ चेक कर सकते हैं, ठीक है। और उन बच्चों के लिए भी मैं बता दूँ जो पार्ट वन पे थे, ऑलरेडी उनका roll number wise venue detail आ चुका है, आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। 11 दिसंबर को आपका एग्जाम है। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट मुझे लगता है कि जो गेट क्वालिफाई थे, मैक्सिमम लोग रिटन एग्जाम जिन ब्रांच का था, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल एंड थर्ड आपके पास कंप्यूटर साइंस, मोस्टली बच्चे शॉर्ट लिस्ट हो गए थे रिटन एग्जाम के लिए। लेकिन यहाँ पार्ट टू पे लिमिटेड लोगों को ही शॉर्ट लिस्ट किया गया है जो टॉप रैंक पे लाई करते हैं और जिन बच्चों ने फॉर्म फिल किया था, ठीक है। तो सभी बच्चे डीआरडीओ की वेबसाइट ओपन कर लीजिए यहाँ R A C dot G O G O V dot in से, और यहाँ आप नीचे आते जाइए एडवर्टाइजमेंट नंबर 140 और चेक शॉर्ट लिस्टिंग स्टेटस से अपना शॉर्ट लिस्टिंग स्टेटस चेक कर सकते हैं। और जो भी बच्चे शॉर्ट लिस्ट हुए आपका नेक्स्ट राउंड इंटरव्यू होगा। सो आई होप कि आप इंटरव्यू की अच्छे से प्रिपेयर करें और डेफिनेटली आप सक्सेस हो, यही हमारी विश है, ठीक है। सो ऐसे ही अपडेट्स मैं आपको देते रहूँगा, ठीक है। कुछ इंटरव्यू के टिप्स भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे आगे, ठीक है। तो चलिए फिर आप ऐसे इंजॉय करते रहिए और जुड़े रहिए Adda247 के साथ। Thank you everyone.